Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. I am your teacher Shilpi Tiwari और आज करेंगे class 1 environmental studies का new topic which is gifts plants bring. Okay, अभी हम इतने दिनों से प्लांट्स के बारे में ही पढ़ाई कर रहे हैं, right? We are we learned about the plants, we also learned about the parts of a plant. ये सब हमने जान लिया। हमने ये भी देखा कि पूरी दुनिया में करोड़ों प्रकार के प्लांट हैं, एक जैसे नहीं, इनफैक्ट हर प्रकार के प्लांट्स अवेलेबल हैं। हर्ब्स हो गया, श्रब्स हो गया, क्लाइंबर्स हो गया, क्रीपर्स हो गया, इतने सारे प्लांट्स हैं। लेकिन चिल्ड्रन, क्या आपको पता है कि ये जो प्लांट्स हैं ये हमारे लिए वरदान हैं, बूम है, बिकॉज ये हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें लाके देते हैं। They give us lots of lots of gifts children, and that is why the chapter's name is gifts plants bring. क्योंकि अगर प्लांट्स नहीं होते तो हम शायद बहुत सारे गिफ्ट से बच जाते, हमें मिलते ही नहीं, और फिर हम क्या करते, हम बहुत परेशान होते, क्योंकि ये जो गिफ्ट्स हैं जो हमें प्लांट्स प्रोवाइड करते हैं children, they are very very useful. And I think without these gifts children our life would have been impossible. हमारी लाइफ बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होती अगर ये गिफ्ट्स जो हमें प्लांट्स देते हैं वो अगर हमें नहीं देते तो। ओके, सो चिल्ड्रन आइए और देखते हैं कि ऐसे कौन से गिफ्ट्स हैं जिनके बारे में हम ये बातें कर रहे हैं और इतना सीरियस मैटर में बोल रहे हैं कि अगर गिफ्ट्स नहीं देते तो हम सर्वाइव नहीं कर पाते, हमारा कुछ हो नहीं पाता। ऐसा क्या गिफ्ट्स है? सो चिल्ड्रन, हम एक एक करके इनके गिफ्ट्स के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि तब आपको पता चलेगा कि yes, these gifts which are given by the plants are so so useful. Okay, so let's start the chapter gifts plants bring. We can not live without plants. देखो पहली लाइन ही कहाँ से शुरू हुई है कि हम प्लांट्स के बिना जी ही नहीं सकते। ओके, पहली लाइन क्या है? We can not live without plants. Plants के बिना हम नहीं रह सकते। क्यों? They are very useful to us because they are actually very useful to us children. बहुत बहुत ज़्यादा यूजफुल है। अगर जीवन पॉसिबल है अर्थ में, उसका सबसे बड़ा मेन रीजन है चिल्ड्रन कि हमारे पास प्लांट्स हैं और इसलिए life is possible. They make food and we eat that food. First of all क्या दिया है कि वो खाना बनाते हैं और हम वही खाना खाते हैं children. They make food and we eat that food. अगर प्लांट्स नहीं होंगे तो हमें हरी हरी सब्जियां कौन देगा? कौन देगा हमें green green fruits, colourful fruits, vegetables, यही सब तो हमें मिलते हैं प्लांट्स और ट्री से। सो जस्ट इमेजिन अगर चिल्ड्रन प्लांट्स नहीं होते, ट्रीज नहीं होते, तो ना हमें वेजिटेबल्स मिलते और ना हमें फ्रूट्स मिलते, फिर हम खाते क्या, फिर हम दिन भर भूखे रह जाते। ओके, तो पहला चीज़ तो यही है कि they are very useful to us. And how? Because they make food and we eat that food. क्योंकि वो खाना बनाते हैं और हम वो खाना खाते हैं, right? You can see children, कितने सारे फ्रूट्स हैं और ये सारे फ्रूट्स हम खाते हैं। ओके, तो आप खुद ही सोचो कि अगर प्लांट ने फ्रूट्स नहीं बनाए होते तो वो फ्रूट्स हमें मिलते भी नहीं, और वो फ्रूट्स नहीं मिलते तो हमें न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलती, हम हेल्दी नहीं रह पाते। और इसलिए the first point is they make food and we eat that food, right? तो अब आप सोचो पहला गिफ्ट क्या हो गया? फ्रूट, फूड। ओके, पहला गिफ्ट क्या है आपका? फूड, जिसमें आते हैं फ्रूट्स भी और वेजिटेबल्स भी, और ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। Okay children, now let us see और क्या gifts हमें प्लांट्स देते हैं। They clean the air we breathe. जो हवा, जो एयर हम ब्रीथ करते हैं, आपको पता है हम क्या इनहेल करते हैं, हम क्या ब्रीथ करते हैं? चिल्ड्रन, वी इनहेल ऑक्सीजन। हम क्या इनहेल करते हैं? हम ऑक्सीजन इनहेल करते हैं। लेकिन जैसा आप देख रहे हो कि there are so many vehicles, there are so many cars, scooters, buses, trucks, हमारा जो ऑक्सीजन जो एयर में प्रेजेंट है वो हो जाता है गंदा, वो हो जाता है डर्टी। और आप सोचो कि वही अगर डर्टी एयर, वही डर्टी ऑक्सीजन हम इनहेल करेंगे तो हम बीमार नहीं पड़ेंगे क्या? हमारे लंग्स नहीं प्रॉब्लम में आएंगे क्या? And that is why children we need fresh air, we need good oxygen. और वो कैसे पॉसिबल है? वो पॉसिबल है प्लांट्स के थ्रू चिल्ड्रन, क्योंकि plants clean the air we breathe, क्योंकि जो प्लांट्स होते हैं वही हवा को क्लीन करते हैं हमारे लिए, और फिर वो good oxygen we take. Okay, so you can see how this girl is inhaling the fresh air, क्योंकि plants are there, trees are there which purify our oxygen, which purifies our air around us children. तो second gift क्या है कि they clean the air we breathe. वो अच्छे ऑक्सीजन हमें देते हैं, वो हमारे जो तरफ गंदी गंदी एयर हो जाती है, पल्यूट हो जाती है, उसको क्लीन करते हैं। सेकेंड गिफ्ट हो गया। Now they give us medicines. अब आप सोचो कि अगर आप बीमार पड़ जाओ और दुकान में मेडिसिन्स ही ना हो, क्योंकि दुकानदार वाला बोलता है कि प्लांट्स और ट्रीज ही नहीं है, अब मेडिसिन्स कहाँ से बनेंगी, और जब मेडिसिन्स ही नहीं है तो हम आपको मेडिसिन्स क्या देंगे। अब आपने अगर मेडिसिन ही नहीं खाई और आपका फीवर ही नहीं उतर रहा है और आप दिन भर दिन भर बेड पे ही हो, आप खेल नहीं पा रहे हो, आप घूम नहीं पा रहे हो, तो सोचो चिल्ड्रन कि plants and trees are so useful because they give us medicines. इनके थ्रू ही हमारी दुनिया में इतनी सारी मेडिसिन्स बनते हैं, वो चाहे फीवर का हो, पेट दर्द का हो, सर दर्द का हो, उल्टी का हो, या फिर और बड़ी बड़ी डिजीजेस का। सो ये सारी medicines are only possible children because they are made by the plants and trees. Okay, बहुत सारे हर्ब्स काम में आते हैं और उन हर्ब्स को यूज करके चिल्ड्रन बनती हैं अच्छी अच्छी दवाइयाँ जो हमें क्योर करती हैं, हमारी बीमारियों को दूर भगाती हैं। तो थर्ड गिफ्ट क्या है? They give us medicines. पहला तो खाना ही नहीं मिलेगा, दूसरा क्या, हमें अच्छी हवा नहीं मिलेगी, हमें अच्छा ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, हम दिन भर बीमार पड़ेंगे, दिन भर खांसते रहेंगे। और तीसरा, हमें मेडिसिन्स नहीं मिलेंगे अगर प्लांट्स नहीं होंगे अर्थ में तो। ओके, तीन गिफ्ट हमने डिस्कस कर लिया चिल्ड्रन, और अभी भी कहानी बाकी है, वो ये है, they also give us, now you can see lot many things. अब आप सोचो कि अगर नहीं होते प्लांट्स और ट्रीज तो हमें कितनी सारी चीज़ें नहीं मिलती। What are those things? They also give us wood, paper, cotton, gum, perfumes, natural colors and rubber. So just imagine children, so many things are given by the plants, and just imagine, uh, if these things are not given by the plants, हमारी लाइफ कितनी इम्पॉसिबल हो जाती, राइट? हम जो इतने आराम से पेपर में लिख लेते हैं, पेपर को फाड़ के फेंक देते हैं, चेयर में बैठते हैं, टेबल यूज़ करते हैं, बिस्तर में सोते हैं, ये सब कुछ नहीं मिल पाता क्योंकि ये सारी चीज़ें हमें देता है plants. That is why it is written, they give us wood, paper, cotton, gum, perfumes, natural colors and rubber. You can see the pictures here children. These all things are given by the plants. So, so many gifts, right? कोई एक दो गिफ्ट नहीं चिल्ड्रन, कितने सारा गिफ्ट्स हमें प्लांट्स और ट्रीज देते हैं और हम इन्हें वेस्ट करने से पहले एक बार भी नहीं सोचते, इजंट इट? और सोचो कि हमें अगर कोई बर्थडेज में गिफ्ट देता तो वो हम कितना संभाल के रखते हैं, बट ये जो गिफ्ट्स हैं चिल्ड्रन, जो प्लांट्स और ट्रीज दे रहे हैं, ये तो बहुत ही प्रेशियस हैं, ये तो अनमोल हैं, इनके बिना तो लाइफ ही पॉसिबल नहीं है। ओके, तो हमें इसलिए इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल बहुत सोच समझ के करना चाहिए। They give us drinks like tea, coffee, juices and coconut water. और आप जो इतने मज़े लेते हो ना कॉफ़ी का, कोल्ड कोल्ड कॉफ़ी का, या फिर जूसेस का, या फिर नारियल पानी का, even you get these juices, drinks also from the plants children. Coconut tree नहीं होता तो आपको कोकोनट वाटर मिलता क्या? नो। अगर कॉफ़ी का प्लांट नहीं होता, टी का प्लांट नहीं होता तो चाय पत्ती या कॉफ़ी मिलती क्या? नो। अगर ऑरेंज ट्री नहीं होता तो क्या आपको ऑरेंज जूस मिलता क्या? अगर मैंगो नहीं होता तो क्या आपको मैंगो जूस मिलता क्या? सो, आप खुद ही सोचो चिल्ड्रन कि ये सारे प्लांट्स ट्रीज हैं दुनिया में तो ही हम ये सारी चीज़ों का क्या कर रहे हैं, इंजॉयमेंट ले रहे हैं। And that is why plants trees are very useful children, we should protect them, ना कि उनको कट करवाते रहें। Okay, that is why we should protect trees and plants. If all the trees die, soon will die too. देखो वही बात आ गई कि अगर सारे पेड़ मर जाएंगे, अगर सारे पेड़ों को काट दिया जाएगा तो बहुत जल्दी, सून मतलब बहुत जल्दी, वी विल डाई टू, हम भी मर जाएंगे। ओके, तो हमारी लाइफ एक तरह से पूरी डिपेंडेंट है प्लांट्स और ट्रीज में।
There are people cutting forest for their needs. और दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जो अपनी ज़रूरतों के लिए खूब बड़े-बड़े फॉरेस्ट को कट कर देते हैं। Okay, such people, bad people, they are cutting the forest for their selfish needs. अपने मतलब के लिए वो पूरा का पूरा जंगल साफ कर देते हैं बिना ये सोचे समझे कि अगर पेड़ नहीं होंगे तो बहुत जल्दी हम भी नहीं रहेंगे। One day there will be no tree left. और एक दिन ऐसा आएगा जब एक भी ट्री नहीं बचेगा। अगर इस तरह के बैड पीपल पेड़ काटना नहीं बंद करेंगे तो एक दिन ऐसा आएगा जब पूरी दुनिया में एक भी ट्री नहीं बचेगा। फिर आप सोच लो चिल्ड्रन, ना हमें खाना मिलेगा, ना हमें फ्रेश एयर मिलेगी और ना ही हमें बाकी सारी चीज़ें मिलेंगी। तो that is why children, we all should protect our trees, we should not let them cut it, right? We must tell all not to cut trees. हमें सबको ये बोलना चाहिए कि पेड़ मत काटो क्योंकि पेड़ बहुत यूजफुल हैं। वो ऐसी ऐसी चीज़ें हमें प्रोवाइड करते हैं जिनके बिना हमारी लाइफ इम्पॉसिबल है, हमारी लाइफ बिल्कुल संभव नहीं है। We must save trees and plant many new trees. In fact, हम सबको ट्रीज को सेव रखना चाहिए, प्रोटेक्ट रखना चाहिए और जब भी मौका मिलता है बच्चों, प्लांट न्यू ट्रीज। जैसे आपका बर्थडेज हो गया या आपके घर में कोई फंक्शन है तो instead of children going somewhere और celebrating something else, you should plant trees. एक दिन ऐसा बना लो कि आप एक प्लांट को ज़रूर प्लांट करते हो, आप पेड़ लगाते हो, छोटा सा पौधा लगाते हो, क्योंकि आप देख रहे हो कि आगे जाके जब वो बड़ा होगा तो वो हम सबको ढेर सारे gifts देगा। ओके, सो हमें क्या करना है, हमें ये ट्रीज कट करने से बचाना है। We should tell everyone that we must not cut down the trees, in fact we should save them और जब भी मौका मिले we should plant many many trees. Okay, so this was the chapter children, gifts from plants, जिसमें हमने डिस्कस किया कि हमें कितने सारे gifts plants दे रहा है और इसलिए हमें अपने प्लांट्स, ट्रीज को बचाना है, रखना है संभाल के। ओके, अब एक इन्फॉर्मेशन चिल्ड्रन कि अगर आपको Magnet Brains के वीडियोस देखने होते हैं तो जाना है गूगल क्रोम में और लिखना है W W W dot magnet brains dot com. उसके बाद ये साइट खुलेगी जिसमें लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform. नीचे दिए रहेंगी क्लासेस, अब आप जो भी क्लास में हो आपको वहाँ का बटन क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे class 1 और आपके पास पूरे सब्जेक्ट टीचर्स आ जाएंगे। अब आपको सपोज मान लो EVS पढ़ना है, आपको दबाना है EVS का वॉच नाउ बटन और जैसे ही आप दबाओगे EVS का वॉच नाउ बटन आपके सारे चैप्टर वाइज वीडियोस खुल जाएंगे। अब आपको जो भी चैप्टर पढ़ना है प्ले दैट बटन और वीडियो हो जाएगा स्टार्ट।
सो ये था हमारा Chapter और आगे मिलेंगे अपने इसी Chapter से रिलेटेड बात करेंगे वर्कशीट और समरी। तो ये है हमारा Chapter gifts from plants. तब तक के लिए Magnet Brains को लाइक फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि Magnet Brains देता है kindergarten to grade twelfth free videos and free education. Thank you.